Summary of the prose of studies. Bacon's essay highlights the importance of studies. Francis Bacon के इस एसे में स्टडी का इम्पोर्टेंस क्या है ये बताया गया है। The essay illustrates the role study play in an individual's daily life. इसमें बताया है कि स्टडी का किसी व्यक्ति के डेली लाइफ पर क्या प्रभाव पड़ता है। For Bacon the study is always related to the application of knowledge in practical life. उनका मानना ये है कि स्टडी का अर्थ होता है नॉलेज को प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्ट करना। Bacon at the beginning of his essay describes, शुरुआत में बेकन बताते हैं the three main purposes of study, study के तीन मुख्य उद्देश्य, including studying for gaining delight, study का उद्देश्य हो सकता है डिलाइट या सुख प्राप्त करना। Studies done for ornamenting one's life, दूसरा उद्देश्य हो सकता है अपने जीवन को बेहतर बनाना। And studying in order to improve one's ability, और तीसरा उद्देश्य हो सकता है किसी आदमी को जब अपनी एबिलिटी इम्प्रूव करनी होती है, अपने अंदर स्किल पैदा करना होता है, यह है। The author's notion is that, author का विचार ये है कि only learned and well read man can execute plans effectively, कि एक अच्छे से सीखा हुआ व्यक्ति, अच्छे से पढ़ा हुआ व्यक्ति ही किसी प्लान को रियलिटी में एग्जीक्यूट कर सकता है, मतलब किसी प्लान पर काम कर सकता है। मैनेज their daily affairs, वही आराम से अपने रोज़मर्रा के कार्यों को मैनेज कर सकता है। विद एक्सपर्टाइज, बड़ी ही एक्सपर्टाइज के साथ, सावधानी के साथ, पूर्णता के साथ। And lead a healthy and stable life, वो एक अच्छी और बेहतर लाइफ को जी सकता है। ही फर्दर स्टेट्स that, आगे वो बताता है reading makes a full man, कि जो रीडिंग होती है वो एक इंसान के अंदर पूर्णता लेकर के आती है, एक इंसान के अंदर की जो छिपी हुई चीज़ें हैं उनको बाहर निकाल करके लाती हैं, या उसके अंदर की जो संभावनाएं हैं उसको रियलिटी में कन्वर्ट करती है। Conference leads to a ready man. Conference का मतलब होता है बातचीत करना, डिस्कस करना। एक इंसान को एक तैयार आदमी बनाती है। तैयार आदमी का मतलब होगा किसी काम को एग्जीक्यूट करने के लिए उसके अंदर एबिलिटी पैदा करना।
While writing makes an exact man, और यदि कोई व्यक्ति पढ़ने के साथ साथ लिखता भी है, इससे एक व्यक्ति के अंदर एग्जैक्टनेस मतलब कंप्लीटनेस आती है। However while throwing light on the advantages and usefulness of studies, वो जब स्टडी की विशेषताएँ या उनका फ़ायदा और उसकी उपयोगिता के बारे में बताते हैं, Bacon also puts forward some demerits of study, वो स्टडी के कुछ अवगुणों के बारे में भी बताते हैं। He thinks that studying for a prolonged period of time may lead to laziness. यदि कोई व्यक्ति बहुत लंबे टाइम तक पढ़ता है, इससे व्यक्ति आलसी भी बन सकता है। He also condemns the act of studying from books solely without learning from nature around. उनका मानना यह है कि यदि कोई व्यक्ति केवल किताबों को ही पढ़ता है और अपने चारों तरफ की प्राकृतिक घटनाओं पर ध्यान नहीं रखता है, प्रकृति पर ध्यान नहीं रखता है, ये अपने आप में एक निंदनीय बात है, ये सही नहीं है। The essay of studies further asserts the benefit of studies by considering this act as a medicine for defects of human mind. उनका मानना यह है यदि किसी के दिमाग में कोई समस्या है, कोई कंफ्यूजन है, कोई समस्या है, डाउट है, उस सब का समाधान स्टडी के अंदर है। यदि कोई व्यक्ति अच्छे से पढ़ाई करता है तो अपनी मानसिक समस्याओं का समाधान भी कर सकता है। मतलब स्टडी अपने आप में दिमागी मेडिसिन की तरह काम करती है। And the source of enhancing one's enhancing one's will, और स्टडी करने से किसी व्यक्ति के दिमाग की जो बुद्धि होती है उसका भी विकास होता है। While discussing the importance of studying in an individual's life, किसी व्यक्ति के व्यक्तिगत जीवन में स्टडी का इम्पोर्टेंस कुछ इस प्रकार से है। The essayist informs his readers about the benefits of reading good books. वो कहते हैं कि किसी को भी अच्छी पुस्तकों को पढ़ना चाहिए। फॉर बेकन, बेकन के हिसाब से some books are only meant to be tested. कुछ बुक ऐसी होती हैं, कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिनको केवल टेस्ट करना चाहिए। टेस्ट का मतलब होता है हल्का सा पढ़ लिया और फिर छोड़ दिया। Other are those to swallow. कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिनको पूरी तरह से अपने अंदर उतार लेना चाहिए। स्वेलो का मतलब होता है निगल जाना। While some books are meant for chewing and digesting properly. और कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिनको केवल अपने अंदर उतारना ही नहीं बल्कि उनको इस प्रकार से ग्रहण करना चाहिए ताकि वो आपके जीवन को रेगुलेट करती हो, मतलब आपके व्यवहार में झलकती हो, उसको आप डाइजेस्ट कर चुके हो, उसको आप पचा चुके हो। ठीक है। Therefore the readers must choose wisely before studying any book to enhance one's knowledge about the world around. इसलिए किसी को भी किसी बुक को पढ़ने से पहले बहुत अच्छे तरीके से सोच लेना चाहिए कि वो पढ़ने क्या जा रहे हैं। Bacon concludes his essay by suggesting that studies assist an individual in removing the defects of one's mind. और बेकन इस एसे को इस प्रकार से कंप्लीट करते हैं कि स्टडी से किसी के दिमाग की समस्याओं को, किसी की दिमागी प्रॉब्लम्स को सोल्व किया जा सकता है। As every problem of human mind carries special importance for individual and the world, क्योंकि किसी भी दिमाग में जो भी समस्या होगी, जो भी उसका डाउट होगा, उस वह समस्या उसके जीवन पर और बाहरी जगत पर किसी न किसी प्रकार से प्रभाव डालती है। Thank you very much. यदि आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मैं आपको इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक पर भी मिलूंगा। Take care.